हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम अपनी पाइथन की फ़ाइल को executable file में कन्वर्ट कर सकते हैं PyInstaller module की मदद से। तो ये आपको लोकेश सर बताएंगे कि, कि हम कैसे कैसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ पे प्रोजेक्ट है जिसमें <clears throat> सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इसमें आप डायरेक्टरी स्ट्रक्चर समझ लें। तो मेरे पास देखिए एक प्रोजेक्ट है टी के इंटर प्रैक्टिस, और इस प्रोजेक्ट के अंदर हमारे पास एक फोल्डर है जी यू आई। अगर इस फोल्डर को मैं ओपन करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे कई सारी फाइलें हैं, और अगर टेक्निकली बात करूँ तो ये जी यू आई का एक पैकेज है, क्योंकि इस फोल्डर के अंदर underscore underscore init underscore underscore dot P Y file है। दैट मीन्स पाइथन इस फोल्डर को एज अ पैकेज ट्रीट करेगा। तो इस जी वाई फोल्डर के अंदर हमारा यहाँ पे देखिए कई सारी पाइथन की फाइल्स रखी हुई, calc dot P Y, form dot P Y, helper dot P Y, amount dot P Y. तो हमें सब, सबसे मतलब नहीं, हमें इस कैल्सी डॉट पी वाई से मतलब होता है, और हमने इस कैल्सी डॉट पी वाई में कुछ कोड लिख के रखा है। कभी हम क्या करेंगे, आपको ये समझा देंगे अपनी नेक्स्ट वीडियोस में कि ये कोड क्या लिखा है, कैसे वर्क करता है। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इस कोड को रन करके दिखाता हूँ आपको कि इस कोड में क्या लिखा हुआ है हमने। तो राइट क्लिक करते हैं और हम इसको देखिए यहाँ पे रन कैल्सी है तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक सिंपल सा खूबसूरत सा कैलकुलेटर हमने बनाया है, और ये कैलकुलेटर फुल फंक्शनिंग है। दैट मीन्स ये अपना काम कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे वन प्लस टू इक्वल टू करता हूँ तो देखिए ये आंसर दे देगा, और ये मल्टीप्लाई वगैरह भी कर देगा आपका, और ये सिंगल डिजिट को डिलीट कर देगा। साथ ही साथ अगर आप सारे डिजिट को डिलीट करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और यहाँ एक साइंटिफिक कैलकुलेटर की बटन है, इस पर क्लिक करने पे एक साइंटिफिक कैलकुलेटर की विंडो ओपन हो जा रही है, जिसको हमने अभी कंप्लीट नहीं किया, हम कंप्लीट कर लेंगे। बट हम क्या करना चाह रहे हैं कि ये जो कोड है, हम इस कोड को पाईचार्म से एग्जीक्यूट कर रहे हैं और हम पाईचार्म से इसको चला रहे हैं। बट हम चाहते हैं कि हम इसका ई एक्स ई file जनरेट कर लें और हम उस ई एक्स ई से क्या करें, पहले चलाएं, उसके बाद हम लोग इंस्टॉलर बना लें, और फिर जिसको भी डिस्ट्रीब्यूट करना हो हम लोग वो इंस्टॉलर डिस्ट्रीब्यूट कर दें। वो बंदा क्या करेगा, नेक्स्ट नेक्स्ट करके उसको इंस्टॉल कर लेगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले आपको यहाँ पे एक मॉड्यूल चाहिए होगा जिसका नाम है PyInstaller। कौन सा मॉड्यूल चाहिए होगा? PyInstaller। तो आप क्या करोगे, गूगल ओपन करोगे, तो हम क्या करेंगे, हम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और यहाँ पे हम लोग वेबसाइट ओपन करेंगे। देखिए, या आप गूगल पे सर्च कर लीजिए PyInstaller। आप गूगल पे सर्च करिए PyInstaller और जो सबसे पहली वेबसाइट ओपन होगी उसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे देखिए PyInstaller 3.5 और उसके बाद PyInstaller के बारे में बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है, और यहाँ PyInstaller की ऑफिशियल वेबसाइट भी लिखी हुई है, आप इसको ओपन करके पढ़ सकते हैं बहुत सारी चीज़ें। ठीक है, कैसे इंस्टॉल करना है सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, आप पढ़ सकते हो। बट मुझे इससे कोई मतलब नहीं, मैं यहाँ पे क्विक इंस्टॉल करूँगा।
और जो ऐसा जैसा मैं बताता जा रहा हूँ आप ऐसा ऐसा करते जाइए। तो PyInstaller को इंस्टॉल करने के लिए देखिए कमांड लिखा हुआ पिप इंस्टॉल PyInstaller। जैसे आप इंस्टॉल करोगे ये PyInstaller module install हो जाएगा। चलिए हम लोग करते हैं। तो हम लोग यहाँ क्या करेंगे, सबसे नीचे देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है टर्मिनल का, इस टर्मिनल के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे हमारा टर्मिनल ओपन हो जाएगा और मैं सी एल एस करके इसको क्लियर कर लूँगा। और आप देख पाओगे क्योंकि ये टर्मिनल मैंने लॉन्च किया है पाईचार्म से, तो ये देखिए ई वी ई एन वी लिखा हुआ है, दैट मीन्स ये वर्चुअल एनवायरनमेंट चल रहा है, ये यहाँ का वर्चुअल एनवायरनमेंट चल रहा है, ये वाला वर्चुअल एनवायरनमेंट। तो अगर आपने कोई डिपेंडेंसी डाउनलोड की होगी तो वो डिपेंडेंसी इसी में होगी, बस कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप क्या करिए, सिंपल इस पर कमांड चलाइए पिप। सबसे पहला एक चीज़ और देख लीजिए, पिप कमांड चलाने से पहले आप देखिए पिप चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अगर पिप का वर्जन चेक कर लीजिए, अगर पिप का वर्जन यहाँ पे आ जाएगा, देखिए पिप 10.0, दैट मीन्स पिप का पाथ सेट है और यहाँ पे आ जा रहा है। अदरवाइज आपको पाथ वगैरह सेट करना होगा पाईचार्म में, तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन अलग होगी। अगर आपका देखिए यहाँ पे वर्जन दिख गया, इसका मतलब पिप चल रहा है, और अगर पिप चल रहा है तो हम क्या करेंगे, अपना मॉड्यूल इंस्टॉल करेंगे। हम लिखेंगे पिप इंस्टॉल और हम यहाँ डाल देंगे PyInstaller और एंटर कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए PyInstaller देखिए already satisfied, already satisfied, already satisfied, that means कि हमारे में पहले से इंस्टॉल था, आपके में थोड़ा सा टाइम लेगा और PyInstaller इंस्टॉल हो जाएगा। जब PyInstaller इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद ध्यान से देखिएगा मैं क्या करने जा रहा हूँ, हम <clears throat> exe file बनाएंगे, इस calc.py की exe file बनाएंगे। और जैसे ही मैं exe file बना रहा हूँ आप लोग भी वैसे ही बनाइएगा। आप क्या कर सकते हो, स्क्रिप्ट चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। मैं calc.py का बना रहा हूँ, इसी तरह मैं form.py का बना सकता हूँ इसका, इसी तरह हम helper.py का बना सकते हैं, किसी भी Python script का बना सकते हैं जहाँ से आपका Python का प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा हो। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अभी ये देखिए करंट वर्किंग डायरेक्टरी है T K practice, T K practice, that means आपका आपका जो टर्मिनल है वो यहाँ पे है और आपकी फाइल रखी है जी वाई के अंदर calc.py। तो हम वैसे ही कमांड चलाएंगे, देखिए कैसे, हम यहाँ लिखेंगे PyInstaller और हम यहाँ लिखेंगे dash dash one file, dash dash one file और स्पेस, और अब हमें अपनी फाइल का पाथ देना है, वो ई Python script का पाथ देना है। तो हम लिखेंगे सबसे पहले फोल्डर का नाम, क्योंकि टी के प्रैक्टिस के अंदर जी वाई है और उसके बाद हमें मिल जाएगा calc.py। सिंपल देख लीजिए, मैं इसको थोड़ा और ऊपर कर देता हूँ। उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपल एंटर कर देंगे और ये बेसिकली हमारी, हमारा पाथ है अब हमारे स्क्रिप्ट का। अगर आपका जो स्क्रिप्ट होता वो सेम फोल्डर में होता तो आप सिर्फ calc.py लिख देते, अगर यही स्क्रिप्ट किसी और फोल्डर में होता तो आप उस फोल्डर के साथ इसका नाम लिख देते। दैट मीन्स ये आपकी फाइल का पाथ होना चाहिए। और फिर हम लोग क्या करेंगे, एंटर कर देंगे। अब ये थोड़ा सा टाइम लेगा इस exe file को बनाने के लिए, विंडो executable file को बनाने के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, वेट कर लेंगे।
तो यहाँ पे हमारा देखिए कंप्लीट हो गया और कंप्लीट हो गया तो इसको मैं मिनिमाइज़ कर दूंगा और मैं आऊँगा अपने टी के एंटर वाले प्रोजेक्ट पे, टी के प्रैक्टिस वाले प्रोजेक्ट पे। तो इसको हम थोड़ा सा मिनिमाइज़ कर देते हैं अभी और हमें यहाँ पे दो फोल्डर नए दिखेंगे, एक डिस्ट का फोल्डर नया दिखेगा और एक बिल्ड का फोल्डर नया दिखेगा। तो हम क्या करेंगे, इस डिस्ट वाले फोल्डर को ओपन करेंगे और हमें यहाँ दिखेगा कैल्सी डॉट ई एक्स सी फाइल। अब हम क्या करेंगे, कुछ अभी करेंगे काम, हम लोग पहले बिल्ड को भी देख लेते हैं। तो बिल्ड में भी एक कैल्सी नाम का फोल्डर है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, तो हम इसको अभी धीरे से बंद कर देंगे और हम डिस्ट को भी बंद कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, डिस्ट को कॉपी करेंगे और सिंपली हम डेस्कटॉप पे उठा के ले आएंगे। डिस्ट को कॉपी करेंगे और सिंपली हम डेस्कटॉप पे एक नया फोल्डर बनाएंगे। हम बना देते हैं पाइथन अंडरस्कोर कैल्सी और हम यहाँ पे उस डिस्ट को पेस्ट कर देते हैं। और डिस्ट के अंदर हमारा देखिए ई एक्स सी फाइल है, कैल्सी डॉट ई एक्स सी फाइल है। इस फाइल को हम क्या कर सकते हैं, चला सकते हैं, बट अभी ये फाइल चलेगी नहीं। मैं बताता हूँ क्यों फाइल नहीं चलेगी और हम क्या करेंगे, उस चीज़ को रिजॉल्व करेंगे। मैं आपको चला के दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एरर आ गई। एक्चुअली हो क्या रहा है कि जो मेरा जी यू आई के अंदर कैल्सी था वो एक इमेज को यूज़ कर रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ नीचे, ये देखिए जो हमारा कैल्सी डॉट ई एक्स सी, कैल्सी डॉट पाई मतलब पाइथन की स्क्रिप्ट थी कैल्सी वाली, वो यूज़ कर रही है cal underscore icon dot P N G file. और यहाँ पे आपने जो फोल्डर कॉपी किया है इस वाली फाइल को, वो पी एन जी फाइल नहीं मिल रही है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपल देखिए, अगर हम जी वाई फोल्डर के अंदर हैं तो हमने यहाँ पे यूज़ किया है dot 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 slash. Dot dot slash का मतलब होता है कि पेरेंट डायरेक्टरी। तो इस कैल्सी की पेरेंट डायरेक्टरी का मतलब होता है करंट डायरेक्टरी मतलब जी वाई और पेरेंट डायरेक्टरी मतलब इसके एक फोल्डर ऊपर एक फाइल होगी, तो जी वाई करंट डायरेक्टरी हो गया, इसके ऊपर मतलब टीके में ये वाली फाइल रखी है cal underscore icon dot P N G, ये वाली फाइल। तो हम इस फाइल को कॉपी कर लेंगे सिंपली। अगर यहाँ पे आप डॉट स्लैश लिख देते दैट मीन्स करंट डायरेक्टरी, लेकिन आपने यहाँ पे डॉट डॉट स्लैश लिखा है दैट मीन्स पेरेंट डायरेक्टरी, और इसकी पेरेंट डायरेक्टरी ये वाली फाइल है, ठीक है। करंट डायरेक्टरी मतलब उसी डायरेक्टरी में, पेरेंट डायरेक्टरी मतलब इसके पेरेंट की डायरेक्टरी, और हम इस फाइल को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम लोग आएंगे अपने डेस्कटॉप वाले कैल्सी वाले फोल्डर में, यहाँ पे पाइथन कैल्सी वाले फोल्डर में, और आप ध्यान से देखोगे ये समझ लो आपकी वही कैल्सी डॉट पी वाई फाइल है। तो यहाँ पे उसको पेस्ट नहीं करना है, इसके पेरेंट डायरेक्टरी में, दैट मीन्स आपको यहाँ पे पेस्ट करना है। तो हम राइट क्लिक करेंगे, सिंपली पेस्ट कर देंगे अपनी फाइल। अब हम अंदर जाके अपने इस प्रोग्राम को रन करेंगे और देखेंगे सिंपली रन हो जाएगा। तो आपको फाइल्स बहुत बहुत ही ध्यान रख के मैनेज करना है। अगर आप चीज़ों को मैनेज नहीं कर, देखिए यहाँ पे रन हो गया, तो अगर आप क्या करोगे, ध्यान से मैनेज नहीं करोगे, फाइल्स आपने रखी कहाँ है उसका रिलेटिव पाथ, तो आपका प्रोग्राम नहीं चलेगा। आप क्या करेंगे, सिंपली हमारा ये सारा काम होगा। तो आ, एक बार मैं आपको और समझा देता हूँ। एक्चुअली हुआ क्या था कि जो मैंने यहाँ पे फाइल यूज़ की थी वो डॉट डॉट स्लैश का मतलब होता है आपने जो अभी इस वाली फाइल, ये वाली फाइल है कैल्सी डॉट पी वाई, इसके पेरेंट डायरेक्टरी में आपने ये इमेज रखी हुई है। तो करंट डायरेक्टरी मतलब जी वाई, ये करंट डायरेक्टरी थी, और पेरेंट डायरेक्टरी मतलब जी वाई की पेरेंट मतलब दिस डायरेक्टरी टी के प्रैक्टिस, यहाँ पे हमने इमेज फाइल रखी थी। तो मैं क्या करूँगा, अपनी इमेज फाइल को कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद ये हमारी स्क्रिप्ट है, तो हम इस फाइल में नहीं पेस्ट करें, इस फोल्डर में नहीं पेस्ट करेंगे, क्योंकि हमने इस स्क्रिप्ट में यूज़ किया है dot dot slash, that means parent directory, और हम यहाँ पे आके इसको पेस्ट करेंगे पेरेंट डायरेक्टरी। अगर यहाँ पे हमने यूज़ किया होता सिर्फ dot slash that mean current directory, और उस बार मैं कॉपी करके यहाँ पे आता और इसके अंदर पेस्ट करता, इसीलिए हमको रिलेटिव पाथ बहुत इंपॉर्टेंट है देना। अब हम क्या कर सकते हैं, अपने इस प्रोजेक्ट को बंद कर सकते हैं पाईचार्म को, और ये हमारा बन गया E X E installer, E X E executable file बन गया। अब कोई भी बंदा आएगा और सिंपल डिस्ट में कैल्सी को रन कर देगा। तो देखिए सिंपल कैल्सी रन हो गई। और ये क्या है कि देखिए ये एक ई एक्स ई फाइल है, ये डॉट पी वाई फाइल नहीं है, तो ये ओपन भी नहीं होगी, एडिट विद नोटपैड वगैरह नहीं होगी। और अगर आप नोटपैड करते भी हो तो देखिए सिंपल इसमें कुछ आपको पता भी नहीं चलेगा, दैट मीन्स ये सिंपल विंडो पे डायरेक्ट क्लिक करके रन हो जाएगी।